यहाँ पे देखिए ये पूरे मतलब जैसे सुबह हम गए थे वैसे ही पड़ा हुआ है। दोस्तों अभी मैं जस्ट नहा के आया हूँ। टाइम क्या हो रहा है आप लोगों को बता दूं कि छः बज के बारह मिनट हो रहा है अभी, और अंधेरा इधर देखिए बहुत ज़्यादा हो चुका है, वो आपको दिख दिख जाएगा, बहुत अंधेरा हो चुका है। और अभी एक्चुअली लेट इसलिए हो जाता है क्योंकि तो आप लोगों को बतला दूं कि हम लोग हम जो है सो डेली ड्यूटी से आने के बाद ही पाँच बजे के करीब स्नान करते हैं। आज थोड़ा लेट हो गया, लगभग एक घंटा, वो इसलिए कि एक तो पहले आने के बाद जो है सो कुछ करने का मन नहीं करता है, तो आधा घंटा तक मोबाइल चलाए बैठ के वहाँ पे, ये ये चप्पल जहाँ पे है वहाँ पे बैठ के आधा घंटा मोबाइल चलाए। इसके बाद याद आया कि दो दिन से ब्लॉग बनाते हैं लेकिन उसको एडिट करके अपलोड नहीं कर रहे थे, कल तो कुछ किया ही नहीं एक्चुअली। तो अभी यहाँ पे जो है सो वीडियो जो है सो एडिट हो चुका है, जो हमारा ब्लॉग है दो दिन का पहले वाला, और वो एक्सपोर्ट हो रहा है, तो वो एक्सपोर्ट होने के बाद उसको अभी अपलोड करेंगे। तो यही करने में जो है सो टाइम लग गया और अभी लेट हो गया स्नान करने के लिए। यहाँ पे देखिए ये पूरे मतलब जैसे सुबह हम गए थे वैसे ही पड़ा हुआ है सब कुछ, तो उसको ठीक करना है। तो अभी एक ब्लॉग अपलोड कर रहा था, उसमें से एक मैसेज आया है, नाइस वर्क, ठीक है, लॉकडाउन में तो काम कम हो गया होगा। तो भाई ऐसा नहीं है कुछ कि ट्रेन तो चल ही रहा है ना, चाहे वो लॉकडाउन पिछले बार भी जो लॉकडाउन हुआ था इतना पूरे देश में, उसमें भी हम लोगों का काम नहीं रुका था और काम जैसे चल रहा था हम लोग को वैसे ही चला, क्योंकि मालगाड़ी तो चल ही रहा था और सारा मालगाड़ी चल रहा था। तो और अभी भी कोई मतलब ट्रेन तो बंद नहीं है, सारा ट्रेन बंद हो जाने से हम लोगों का काम कम हो सकता है, लेकिन कम क्या होगा तो पर भी कोई ना कोई काम करवा लेंगे। इतना सारा काम है हम लोगों का कि कुछ ना कुछ तो रहेगा ही हमेशा करने को। तो ऐसा नहीं है कि हम लोगों का काम कम हो जाता है। एक क्वेश्चन बहुत से लोग पूछ रहे थे और खास करके हम लोगों का जो रिलेशन में है वो लोग भी मतलब घर से या फिर कहीं से कॉल आता था तो यही पूछ रहे थे कि अभी लॉकडाउन है तो काम तो ड्यूटी पे जाता होगा नहीं, काम तो होगा होता होगा नहीं। तो ऐसा कुछ नहीं है, हम लोगों का काम रेगुलर का रहता है। और दोस्तों मैं कल जो है सो लाइव नहीं आ पाया था, कल आठ तारीख था, कल मतलब भूल ही गया मैं एक्चुअली। तो आज जो है सो नौ तारीख है और मैं आज लाइव आया था। आप में से ही तीन चार लोगों से जो है सो बात हुई और बात बहुत लंबा चला, लगभग चालीस मिनट का जो है सो हम लाइव आए थे। उसमें से दो आदमी से तो बहुत लंबा तक बात चला और आप लोगों का इतना सारा प्यार मिला कि मतलब सोचिए नहीं। इसमें से एक बंदा तो पूरे मतलब इतना ज़्यादा अप्रिसिएशन मतलब समझिए अप्रिसिएट कर रहे थे, मतलब thanks. वो बोल रहे थे कि आपके जो है सो वीडियो देख के हमको इतना फायदा मिला, जो है साइंस से रिलेटेड एक वीडियो था मेरा। तो दिल से धन्यवाद उनको जो जुड़े थे, उनका नाम सुशील कुछ था, तो दिल से धन्यवाद यार। आप लोगों का कमेंट देखकर ही हमको इतना जो है सो आ, क्या बोलते हैं अच्छा लगता है कि जो है सो वीडियो बनाने का मन करता है और लगता है कि कुछ आ, करते हैं हम तो बहुत अच्छा लगता है। तो दिल से धन्यवाद जो भी आप लोग आप लोग सपोर्ट करते हैं और आप लोग अपना इतना प्यार दिखलाते हैं, इसके लिए बहुत ही धन्यवाद। और हम लोगों के बीच जो बात हुई उसका क्लिप मैं YouTube पे डालना पसंद करूंगा, वो रेलवे वाले चैनल पे वो आ जाएगा, तो उसको अपलोड कर देंगे, तो वो आप लोग देखिएगा और आप लोगों को भी लगेगा कुछ अच्छा लगेगा तो कमेंट करके आप लोग उसमें बतलाइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। और अभी क्या करना है, तो अभी बस जस्ट कुछ करना नहीं है, बस अभी सोना है, क्योंकि हम सोचे हैं कि कल से रनिंग स्टार्ट कर रहे हैं, तो अभी आ, सोच रहे हैं सोएंगे, का साढ़े दस बज गया है और रनिंग करने के लिए तो हमको जो है सो साढ़े चार बजे या चार साढ़े चार बजे उठना होगा, तो जस्ट सोते हैं और नींद भी लग गया है तो सोना है बस, अभी कुछ करना नहीं है खास। बाय। तो दोस्तों अभी मैं निकल रहा हूँ ड्यूटी के लिए। तो हम सोचे थे कि रनिंग के लिए जो है जाएंगे, लेकिन रनिंग के लिए उठने के लिए लेट ही हो गया, क्योंकि सब दिन उठते हैं साढ़े छः बजे, तो आज वैसे सोचे थे कि साढ़े चार बजे तक उठेंगे, लेकिन साढ़े पाँच बज गया था, तो फिर जाके सो गए। लगता नहीं है कि हम जो है सो सुबह में उठ कर रनिंग कर पाएंगे, तो इसीलिए सोचे हैं कि अब शाम में ही जो है सो आने के बाद ड्यूटी से कुछ एक्सरसाइज कर लेंगे रूम में ही, क्योंकि बाहर तो नहीं हो पाएगा, तो उस रूम में ही सोचे हैं कि एक्सरसाइज कर लेंगे। देखते हैं क्या होता है आगे, मिलते हैं ड्यूटी से आने के बाद। ये सेवेंटी फाइव परसेंट अपलोड हो गया है, चार मिनट में जो है सो पूरा अपलोड हो जाएगा। अभी जो ऐसा है हमारे स्टेशन का व्यू, मतलब अभी जो है सो एडिट किए हैं ड्यूटी से आने के बाद, कुछ देर के बाद, कुछ देर तक तो बैठे रहते हैं, आप लोगों को पता ही है। तो अभी जो है सो इस ये अपलोड होगा। अब देखिए यहाँ पे तीन मिनट बचा है और अस्सी परसेंट अपलोड हो चुका है। दोस्तों मुझे नहीं लगता है कि मैं कहीं सुबह में उठ करके एक्सरसाइज या फिर रनिंग कर पाऊंगा, क्योंकि अभी जो सिचुएशन है उस हिसाब से मैं सोता ही हूँ लेट हूँ, मतलब सोने में ही हमको बहुत सारा लेट हो जाता है। जनरली बारह या साढ़े बारह एक तक बज जाता है, तो तब सोते हैं, तो चार साढ़े चार बजे उठना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो है सो शरीर को भी रेस्ट देना जरूरी है, क्योंकि हम लोग का काम भी मेहनत वाला होता है। तो मेहनत तो जितना आप ज़्यादा कीजिएगा उतना ही ज़्यादा आप आपके शरीर को रेस्ट की ज़रूरत है और उतना ही ज़्यादा आपको नींद लेने की ज़रूरत है। तो एटलीस्ट छः घंटा तो नींद लेना जरूरी है ही। और सुबह को उठने का भी मन नहीं करता रहता है। जनरली हम साढ़े छः सात बजे के करीब उठते हैं और साढ़े सात बजे से हमारा ड्यूटी रहता है। और चार साढ़े चार बजे उठकर रनिंग करने के लिए हमको एटलीस्ट नौ साढ़े नौ बजे तक सो जाना चाहिए, एटलीस्ट मैक्सिमम दस बजे तक सो जाना होगा, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि बहुत सारा काम रहता है और रात को सवेरे नींद भी नहीं आता है। तो अभी क्या किए, तो अभी जो है सो आए हैं ड्यूटी से, इसके बाद आ, कुछ एक्सरसाइज यहाँ पे रूम में ही, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे रूम में ही किए हैं और फिर जो है सो एक्सरसाइज करने के बाद फ्रेश होके अभी आ, जो है सो आए हैं। तो आज क्या होने वाला है, आज कुछ खास होने वाला है, मतलब कि आज पार्टी है, जिसका ब्लॉग आपको नेक्स्ट ब्लॉग में आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप लोगों को इसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत, Love You All.